गैज आज की वीडियो में एक बहुत सीरियस प्रॉब्लम आपके साथ डिसके सुगोंगा जो कि बहुत सारे नए यूट्यूबर को भी ये प्रॉब्लम फेस्ट करना पड़ा है जब इस प्रॉब्लम हुआ कि जब मैं अपने अपने यूट्यूब के बीटा स्टूडियो को करता हूं मैंने यहां वहली कि studio.youtube.com मैं इसको उपन करता हूं तो यह जो है मुझे डारेक्ट मेरे वाइटी स्टूडियो एप पे रीडारेक्ट कर देता है इसका सुलूशन कि किस तरह से आपने इस प्रॉब्लम को सॉल्फ करना है कि आपके Chrome ब्रॉजर में आपका जो डारेक्ट ली बीटा सुडियो ही ओपन हो तो इसको सॉल्फ करने कि मैं आपको दो ट्रेक्ट बता हूंगा दो मैथड़ बताऊगा यह आपने किस तरह से प्रॉब्लम को सॉल्फ करना है तो नबर फर्स वाल जो मैथड़ है वह आपको मुबार्फोन की सैटिंग में जाग आपको और नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बिलती रहे तो सबसे पहले जो है आपने मुबार्फोन की सेटिंग में आजाए में तो यहां के आपको नीशिए अपशन मिल जाता है ऐपको अप्लिकेशन मेनुजर मिल जाए अपको सिर्फ अपने मुबार्फोन म एपस लिखा हुँआम मिल सकते हैं तो आपने इसको ओपकर लेंड अप्रीर किTime करना है क्लिक करेंगे तो अब आपके सामने इतनी भी आपके मॉबाइल फून में को sweptовать स्थारी साफ रहा है बात बता फॉल्ड का यहां पर ने इस पे क्लिक करदेने क्लिक करेंगे तो आपके सांब NATION हूँए और पिस तो किशन बता हुआचर है उपने उपफिक हुआ है तो यहां पे मैं लिखा हुए studio.youtube.com ठीक है अब मैं यहां पे इस पे दुबारा से क्लिक करूँगा तो अब देखते हैं कि हमारे सामने जा हूँ अब वाइटी स्टूडियो अप्लिकेशन ओपन होती है यह हमारा डिरेक्ट यह वो बीटा स्टूडियो ओपन होता है तो काई इस तरह से मेरे सामने जाए Chrome ब्रॉजर मेरा डिरेक्ली अब बीटा स्टूडियो ओपन हो चुके पहले जाए इस पे क्लिक करता था मैं studio.youtube.com में सर्च करता था Chrome पे तो मेरे सामने जाए वो वाइटी स्टूडियो अप्लिकेशन को यह बाइबर ओपन कर देता था ठीक है तो अब इसका प्रॉब्रम यह फ़स्ट वाले तरीके से आपको जाए वो इसका सलूशन बता दिए कि आपने अप्लिकेशन को ओपन करके वहां पर जाके आपने इसकी थोड़ी बहुत करने हैं यहां पर आपको थ्री डॉट्स मिल जाते हैं उपर आपने सिंप्ली इसके उपर क्लिक करने क्लिक करेंगे तो सबसे पहले जो आपने इसको डैस्क टॉप साइड मौट पर आप इसको क्लिक करने क्लिक करेंगे यहां पर बीटा सुडियो को रिफ्रेश करके इस त तो इस तरह से एक option आदेगा यहां पर लिख है channel dashboard YouTube studio यहां पर आपको एक application में convert कर देगा आपकी YouTube की application में convert करके आपको देदेगा अब आप चाहे तो इसको rename करके आप अपने channel का यहां पर नाम भी लिख सकते हैं तो मैं भी यहां पर अपने channel का नाम लेख देता हूं तो इस तरह से आपने भी अपने channel का जाओ यहां पर नाम लिख देना मैंने भी यहां पर अपने channel का जो इस यूटीव की नई application यहां पर convert हूई है तो इसको मैंने अपने channel का नाम देदी अब यहां पर आपने simply add पर click करना है add पर click करेंगे तो अब यह आपके मुबाइल फोन में जो एक application के convert होगे आपका जो चैनल का dashboard है ना यूटीव चैनल का वो अब आपकी एक application में convert होगे यहां पर मेरे सामने भी आ जोगे आपके सामने भी इसी तरह से आप यहां पर देखें यहां पर मेरे पास यूटीव की यह main application है और number second मेरे पास है जो कि मैंने भी आपके सामने एक application को अपने चैनल के dashboard को application में convert किये तो मैं यहां से आपको यह open करके दिखा देता हूं तो देखें यहां पर मेरे पास जो हो डिरेक्ली मेरे अप चैनल का dashboard open होगा मेरे चैनल का beta studio ही डिरेक्ली यह open करेगा ठीक हो गया तो इस तरह से आपने भी अपने problem को solve कर लेंगे अपने यूटीबर के साथ बहुत जादा यह problem फेस करना पड़ा है और अगर आप प्राने यूटीवर है यहाप पहले से अपने problem को use करें चैनल को login किया वह आपने तो आपके साथ यह problem के स्टाम आइगा तर आप ने यहां मुबाइल करीद थे यह आप अपने किसी और लाइक करके कैमन करके जिमी बताइए का चैनल को सब्सक्राइब पर देना और साथ में आपने बैल आइकन को लाजमी प्रेस करना ताकि आपको हर नए आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे तो मिलते है नेक्श वीडियो के साथ अल्ला हाफिज